दीदी ये वाला सवाल देखो ना समझ नहीं आ रहा कौन सा ये वाला अरे पगली ये तो बहुत आसान है देख पहले इसे जोड़ना है और फिर इसमें से घटा देना है सिंपल अरे हाँ दीदी तुमने तो कितने आसानी से कर दिया और मैं कब से माता मार रही थी कई बाहर माता मारने की जरुरत नहीं होती बस नजरिया बदलने से बात बन जाती है सही कहती हो दीदी अच्छा ये बताओ वो कॉलेज का फॉर्म भर दिया तुमने नहीं मैं नहीं भरूँगे उसे मैंने तो कुछ और सोचा है तुम्हारे साथ कौन रहेगा वहाँ कोई नहीं मैं अकेली रहकर पढ़ाई करूँगी वहाँ या अकेली रह लोगी दीदी हाँ उसमें कौन सी बड़ी बात है अरे बारवी में इतने अच्छे नंबर लाने का क्या फाइदा अगर सारी जिन्दगी गाउं में ही बितानी है तो हम्, वो बात तो ठीक है दीदी लेकिन अपने गाउं का माहौल तो तुम्हें पता है न यहां लड़कियों कोई स्कूली बहुत कम लोग भीजते है और तुम शहर जाकर बस इसी सोचने तो बेडा गर करके रखा है यह बात तो सही है दीदी सच बताओं तो मुझे भी शहर जाकर पढ़ने में कोई बुरा ही नहीं लग बस वहां के टिम टाम से डर लगता है टिम टाम मतलब दीदी मेरी एक दोस्त पतारी थी उसके मामा की बेटी गाउं से शहर गई थी पढ़ने लेकिन वहां जाकर एक नंबर की खमंडी और पत्तमीज हो गई वो और तो और तुमें पता है वो तो सिग्रेट भी पीने लगी है तो क्या हुआ शहर की जिंदगी अलग है लोग बदली जाते हैं वहां जाकर नहीं दीदी तुम अगर शहर जाओ तो कभी मत बदलना ऐसे कह रही है जैसे कली जा रही हूँ मैं अभी तो बाबा को मनाना है जो सबसे मुश्किल काम है तुम फिक्र मत करो दीदी हम दोनों मिलकर बाबा को मना ही लेंगे वो माला को पढ़ने के लिए शहर भेज सकते थे लेकिन फिर भी उन्हें मनाना इतना आसान नहीं था क्या शहर ना बिटिया जो करना है यहीं रह कर कर लो वहां अकेली कैसे रहोगी रह लूँगी बाबा मैंने सब पता कर लिया है कॉलिज का अपना हॉस्टल है जहां स्टूडेंट्स आराम से रह सकते हैं सब कुछ बहुत अच्छा है वहां मेरा यकीन कीजे वहां जाकर मेरी जिन्दगी बदल जाएगी सच में बिटिया तुम्हारी मा को तुम्हारी जरूरत है सारी जिन्दगी घर संभालते संभालते ठक गई है वो और वैसे भी तुम तो पढ़ने में इतनी होश्यार हो यहां गाउं से भी बहुत कुछ कर सकती हो फिर शेहर जाने की क्या जरूरत जरूरत है बाबा क्योंकि दीदी का मन है शेहर जाकर पढ़ने का आप उन्हें जाने दीजे और मैं होने यहां मा के साथ मैं यही रहूंगी हमेशा यह वादा है मेरा सीमा की बात सुनकर लाल चन माला को शेहर भेचने के लिए तयार हो जाता है माला शेहर के एक नामी कॉलेज में अड्मिशन ले लेती है और वही होस्टल में रहकर पढ़ने लगती है वो गाउं से शेहर अपने बहतर भविश्य को सजाने के ले गई थी लेकिन धीरे धीरे उसके लिए बाकी चीजने ज़्यादा जरूरी हो गई सीमा का डर सही साबित हो रहा था माला शेहर जाकर बदलती जा रही थी माला तयार रहना आज रात का प्लान है वोर्डन के सोने के बाद निकलेंगे सब अच्छा ठीक है यार बटकल एक्जाम है अरे यार अब तो नाटक मत शुरू कर एक्जाम्स तो आते ही रहते हैं इन डिसको पार्टी का ये मौका बार बार नहीं मिलता हम बात तो तेरी ठीक है चल फिर चलती हो मैं दोस्तों के साथ घुरना फिरना पार्टीज करना अब यही सब माला को पसंद था इस वज़े से उसका पढ़ाई में उतना मन नहीं लगता था उसके मार्क्स लगातार गिरते जा रहे थे दीदी, मैंने नेट पर देखी तुमारी मार्क शीट नमबर तो बहुत कम है दीदी हाथ तो, तो क्या हुआ अगले सेमेस्टर में कवर कर लूँगी मैं वैसे तुने ये बात बाबा को तो नहीं बताई ना दीदी, अभी तो नहीं बताई लेकिन उन्हें बताना तो पड़ेगा ना वो पूछेंगे तो, नहीं, उन्हें कुछ भी बताने की ज़रुरत नहीं है, मैं घर आओंगे छुट्टियों में तो संभाल लूँगी सब, बस तू अपना मूँ बंदी रखना समझी, चल, अब फोन रखती हो मैं, मेरे दोस्त बुला रहे हैं मुझे दीदी, ये सब सही नहीं है तुम शहर पढ़ने गई हो या ये सब करने तू एक नंबर की गवार और बेवकूफ है सीमा ये सब शहर में रहने के तोड़ तरीके हैं समझी, दोस्तों के साथ थोड़ी सी ड्रिंक कर ली तो क्या हुआ? कुछ गलत नहीं है इसमें ना दीदी, जो गलत है सो गलत है तुम वापस आ जो, तुमारा कॉलिज तो खत्मी होने वाला है ना? तू पागल है क्या? मुझे गाउँ वापस कभी नहीं आना क्या मतला? देख, मेरे कॉलिज में एक लड़का है राजीव वो लट्टू है मुझ पर उसके पापा बहुत बड़े आत्मी है बस अब राजीव से शादी करनी है मुझे तो क्या? दीदी, ये ये सोचकर तो नहीं गई थी तुम शहर तुमें तो अपना करियर बनाना था ना? और वैसे भी बाबा इस शादी के लिए नहीं मानेंगे नहीं मानेंगे तो ना माने राजीव मुझसे हर हाल में शादी करने को तैयार है समझी तू? और रही बात करियर की? तो एक अमीर खांदान में शादी हो जाए और क्या चाहिए? मैं तो कहती हूँ कि तू भी समझदारी से काम ले गाउं में रहकर कुछ हासिल नहीं होगा तुझे चल मेरे साथ शहर लाइफ सेट हो जाएगी तेरी भी बिल्कुल मेरी तरह नहीं दीदी तुम्हें ही मुबारक हो यह सर्थ मैं यहीं गाउं में ही खुश हूँ माला अपने परिवार की मर्जी ते खिलाब शहर में शादी करने थी उसका पती राजीव अपने पिता का बिजनेस संभालने लगा एक अमीर घर की बहु बनने के बाद माला ने कभी पलट कर नहीं देखा यहां तक कि उसने कभी किसी को अपने माता पिता और बहन के बारे में भी नहीं बताया वो नहीं चाहती थी कि गाउं में रहने वाले उसके परिवार के बारे में कोई जाने और इस बात को लेकर उसकी reputation खराब हो दूसरी तरफ सीमा ने गाउं में ही रहकर ना सिर्फ अपनी पढ़ाई पूरी की बलकि अब वो अपने साथ साथ अपने गाउं का भविशे भी सवार रही थी आज उसने गाउं के गरीब बच्चों को पढ़ाया सीमा को आशरवात देते हुए उसके पिता लाल चंद की आँखों में नमी थी सीमा समझ गई कि उसके पिता के मन में क्या चल रहा है वो सीमा के लिए बहुत खुश थे लेकिन साथ ही माला के बारे में सोच कर दुखी भी थे सीमा को भी माला की बहुत याद आती थी लेकिन वो खुद नहीं जानती थी कि माला कहा है और कैसी है ऐसे ही वक्त गुजरता गया सीमा ने अपनी पढ़ाई जारी रखी और अब वो कॉम्पटिशन्स की तयारी करने लगी दूसरी तरफ माला की जिंदगी में भूचा लाया हुआ था राजीव इतना परिशान होने की जरूरत नहीं है पैसो का इंतिजाम हो ही जाएगा कही न कहीं से कहां से हो जाएगा कैसे हो जाएगा मेरी कमपनी डूबने की कगार पर है और तुम्हें अभी जूटी तसली दीनी है मेरा ही दिमाग खराब था जो तुमसे शादी करके अपनी जिंदगी बरबाद कर ली मैंने पापा की बात मान लेता तो आज ये दिन न देखना पड़त कहां मुझे पता चला है कि अपने बैंक में नई मैनेजर ने जॉइन किया है लेडीज है तो तुम्हारे बात करने से ज़्यादा फर्क पड़ेगा तुम कैसे भी उन्हें मना ले ना अब सब तुम्हारे हाथों में कुछ भी करके लोन माफ होना चाहिए समझी राजीव और माला बैंक समझते हैं बड़ी मुश्किल से उन्हें बैंक मैनेजर का अपोइंटमेंट मिलता है राजीव बात करने के लिए माला को अकेले भेजता है माला जैसे ही बैंक मैनेजर को देखती है उसकी आप ए खुली की खुली रह जाती है सीमा तू बैंक के नई मैनेजर कोई और नहीं बलकि माला की छोटी बहन सीमा थी दोनों बहने इतने सालों बाद एक दूसरे के सामने थी लेकिन अब सब कुछ बदल चुका था सीमा पढ़ लिखकर बैंक मैनेजर बन चुकी थी और माला उसी बैंक की कर्जदार सीमा ने फॉरण अपनी कुर्सी से उठकर माला को गले से लगा लिया माला की आँखों से आंसु बहने लगे जिसके साथ उसका सारा घमन भी बह गया हालांकि वो चाकर भी वो न कर सकी जो राजीव ने उससे करने को कहा था हलो दोस्तों कैसे है आप सब हमारी कहानिया देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजे और हाँ बैल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलेगा